नमस्कार दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम बहुत एक बेहतरीन से प्लान को लेकर आए हैं। अगर आपके दो भाई हैं, आप भविष्य में चाहते हैं कि आपका बंटवारा होगा कभी, तो आपको ये मॉडल एक बार ज़रूर वॉच कर लेना चाहिए। वीडियो को आप बिल्कुल स्किप मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको ए टू जेड जानकारी मैं देने वाला हूँ। साथ साथ आपको बेहतरीन तरीके से समझाऊंगा कि कैसे आप इस घर को बनवा सकते हैं। इस घर को डिजाइन करने में, इस घर को पूरा एलिवेट करने में मैं आपको पूरा समय देने वाला हूं, तो आप बहुत ही ध्यानपूर्वक वीडियो को वॉच करेंगे और वीडियो को आप जरूर शेयर किया करें अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड के साथ, जिनको भी इस प्लान की आवश्यकता हो उस व्यक्ति को आप शेयर कर सकते हैं। और आज का जो मॉडल होने वाला है, स्पेसिफिक होने वाला है, इसका टू डी प्लान अगर आप चाहते हैं तो आप हमारी smallhouseplane.com की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पर आपको इसका पूरा डिटेल और मिल जाता है। तो आज के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और उससे पहले आपसे यही गुजारिश करना चाहेंगे कि आप वीडियो को वॉच करके चले जाते हैं बट वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो आप लोग ज़रूर करिएगा। तो ये देखिए दोस्तों, पूरा डिटेल के साथ मैं वीडियो लेकर आया हूँ। काफ़ी बेहतरीन मॉडल होने वाला है आज का, और जो कि दो भाइयों में बना है, इस वजह से आपको थोड़ा सा इसकी चौड़ाई ज़्यादा लग रही होगी, बट सिमिलरिटी आपको बिल्कुल देखने को मिलेगी दोनों तरफ, लेफ्ट और राइट। और ये बहुत ही खूबसूरत प्लान होने वाला है दो लोगों के लिए। अगर आपके पास भी ऐसा कोई प्रॉब्लम है जो चाहते हैं कि भविष्य में आपका घर का बंटवारा होगा और कभी आपको तोड़ना ना पड़े घर को, तो आसानी से आप इस मॉडल को सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको पहले दिखाना चाहूंगा फ्रंट। सबसे पहले फ्रंट आप देखिएगा, ये पूरा फ्रंट होने वाला है, सामने से घर ऐसा दिखेगा। साइड की बात करें तो दोस्तों चारों तरफ ये ओपन मकान है, इनके पास काफी स्पेस था, इस वजह से यहाँ पर देखिए मैं विंडो वगैरह प्रॉपर दिया हूं, इसी वजह से जाल नहीं रखा है। चारों तरफ इनका विंडो लगा हुआ है, चारों तरफ प्रॉपर वेंटिलेशन यहाँ पर हुआ है। इस तरफ इनका रोड था, इस वजह से मैंने यहाँ पर विंडो नहीं दिया है। अगर आपका इधर भी स्पेस है तो आप यहाँ भी विंडो वगैरह दे सकते हैं। तो एक काफ़ी खूबसूरत प्लान होएगा और काफ़ी यहाँ पर फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो वो भी आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलेगा। अगर टॉप व्यू देखना चाहें, ऊपर से देखना चाहें तो आप इस मॉडल को ऐसा देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा ये फ्रंट एलिवेशन या मकान का डिजाइन पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, हमें मोटिवेशन मिलता है। आप वीडियो को एक लाइक कर दें और हमें मोटिवेट ज़रूर करें। अब हम इसे पूरा डिस्कस करते हैं। तो फ्रंट एलिवेशन ये है और सबसे पहले बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ग्राउंड फ्लोर का मतलब आपको ये पूरा देखने को मिलेगा। मैं जूम करूंगा, आप स्टेयर्स के माध्यम से आ जाएंगे तो सबसे पहले आपको एक बड़ा सा हॉल टाइप का बारंदा मिलेगा। ये देखिएगा, बारंदा बहुत ही बड़ा है दोस्तों, आप इसे देख सकते हैं। बारंदा टाइप का डिजाइन पूरा मिलने वाला है और मैं एक एक चीज डिस्कस करूंगा। पहले ये पोस्ट टाइप का भी आगे दोस्तों बना है, मैं साइड से अगर दिखाऊं तब आपको समझ में आएगा। ये देखिएगा पोस्ट टाइप का बना है और दो पिलर पे ये काफ़ी चौड़ाई ज़्यादा है, तो आपको बीम बहुत ही मजबूत डलाना पड़ेगा, सरिया वगैरह आपको बहुत ही स्पेसिफिक यूज करनी पड़ेगी, तभी ये टिक पाएगा, क्योंकि बीच में मैंने सपोर्ट नहीं दिया है।
इसके बाद इस ये जो मेन डोर है ये सेंटर पर लगा है दोस्तों। अगर कभी भविष्य में बंटवारा होगा तो लेफ्ट हैंड का पार्ट अलग हो जाएगा, राइट हैंड का अलग हो जाएगा और आसानी से सेपरेशन भी हो सकेगा। अभी अभी ये पूरा आपको अगर ऊपर से दिखाएं, टॉप व्यू इसका दिखाएं तो आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ये देखिएगा, अभी एक एक समझाएंगे, सिर्फ आज वीडियो का भी एक बार देखिएगा कि क्या यहाँ पर क्रिएट किया गया है और कैसा ये मॉडल होने वाला है। पूरा डिटेल आप ये आपको हम समझाएंगे। अब हम बात करते हैं डिटेल की। देखिएगा मैं इधर से चलना स्टार्ट करता हूँ तो लेफ्ट राइट सिमिलर है, तो मैं राइट हैंड को यहाँ पर आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा, राइट हैंड को, इसके बाद लेफ्ट हैंड भी करता रहूंगा साथ साथ। तो आप जैसे जाते हैं बारंदे में तो सबसे पहले राइट हैंड पर आपको देख सकते हैं एक गेस्ट रूम देखने को मिलता है इस कॉर्नर पर, ये वाला जहां पर मेरा कर्सर चल रहा है, और इसमें ये डोर यहाँ पर मैंने दिया है और इस गेस्ट रूम को दोनों तरफ से वेंटिलेट किया गया है क्योंकि यहाँ पर दोनों तरफ विंडो है। वहीं बात करें लेफ्ट हैंड की तो लेफ्ट हैंड पर भी वही सिमिलर बिल्कुल गेस्ट रूम दिया गया है, फ्रंट में भी विंडो है, ये देख सकते हैं। इसके बाद मेन डोर आपका ये है जहां से एंट्री करेंगे और इसके दोनों तरफ एक एक विंडो भी दिया है जिससे प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहे। अंदर पहुंचते ही आपको सबसे पहले राइट हैंड की बात करें तो आपको स्टेयर्स मिलती हैं, जीना जो कि आप टर्न होकर वापस आएंगे, यहीं पर चढ़ेंगे। उसके बाद आपको ये लेट एंड बाथ का एक बड़ा सा एरिया देखने को मिलता है स्टेयर्स के जस्ट बगल में। वहीं बात करें लेफ्ट हैंड में, उधर भी आपको एक स्टेयर्स देखने को मिलेगी और उसके जस्ट साइड में आपको लेट बाथ का एरिया देखने को मिलेगा। तो ये तो यहाँ पर पूरा बेहतरीन तरीके से यहाँ पर एक मॉडल हो गया। अब आगे जब बढ़ते हैं तो इस एरिया को दोस्तों मैंने दो भागों में डिवाइड कर दिया है, सिर्फ दिखाने के लिए। ये आपका एक बारंदा टाइप का होगा या एक ओपन स्पेस होगा, इस वॉल से आपका सेपरेशन होगा, देख सकते हैं। इस वॉल को अगर आप पीछे ले जाएंगे ना तो देखिए उधर भी वॉल बना है, इधर से सेपरेशन होगा। तो राइट हैंड वाला व्यक्ति ऐसे डोर से एंट्री करेगा और ये ओपन बेडरूम टाइप का है जो कि गैलरी भी आप समझ सकते हैं, यहाँ से एक्सेस करेगा। तो इधर एंट्री करते ही आप देखिएगा ये पूरा आपको एक स्पेस मिलेगा। इसके बाद अंदर जाएंगे और इस बेडरूम को एक्सेस करने के लिए मैंने अंदर से डोर दिया है। इसके बाद पीछे भी एक बेडरूम एक्सेस करने के लिए इधर से डोर दिया है और ये आपका किचन है। राइट हैंड को देखिएगा, इस वॉल से कंसीडर करिएगा ये किचन, ये एक ओपन स्पेस, ये दो बेडरूम्स एक्स्ट्रा और ये आपका एक आंगन देखने को मिलता है। सिमिलर बिल्कुल लेफ्ट हैंड में है, आप डोर से एंट्री करेंगे, एक ओपन स्पेस मिलेगा। इसके बाद आप आंगन में पहुंचेंगे और इस आंगन से आप इन दोनों बेडरूम को एक्सेस कर पाएंगे और इस किचन को एक्सेस कर पाएंगे। किचन और बेडरूम्स में बेहतरीन सा वेंटिलेशन के मैंने चारों तरफ से देखिएगा पीछे साइड से विंडो लगा रखे हैं जिसमें कोई दिक्कत ना हो। साइड में भी रूम्स में विंडो है, तो इसका विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आपके पास आसपास जगह नहीं है तब आपको दो जगह जाल रखवाना पड़ेगा छत पर, क्योंकि घर काफी बड़ा है, फिर वेंटिलेशन की प्रॉब्लम होगी। बट मैंने जो प्लान क्रिएट किया है उसमें वेंटिलेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं थी, आसपास जगह थी, इनका खेत में घर बना हुआ है, बना बनवाना था इनको, तो इस वजह से मैंने विंडो चारों तरफ दे दी है, इसका विशेष ध्यान रखें। तो इस वॉल से, ये जो आपको सामने वॉल दिख रही है, इधर से पूरा सेपरेशन होगा, इसीलिए मैंने जस्ट दो दो चीज़ें क्रिएट की हैं, दो लेट बार, दो स्टेयर्स, दो बारंदे, सॉरी दो किचन, और आपको तीन बेडरूम एक सीध में मिलेंगे। देख सकते हैं कितना बेहतरीन मॉडल होने वाला है और एक पूरा सिमिलरिटी के साथ दो भाइयों के लिए क्रिएट किया गया है। अगर कोई व्यक्ति फ्रंट से देखेगा, सामने से देखेगा, तो उसे केवल एक मकान दिखेगा, उसे लगेगा कि एक मकान है, बट अंदर सेपरेशन होगा अगर आप चाहेंगे तो, ये आप पर डिपेंड करता है। अब बात करते हैं लास्ट फ्लोर की। तो लास्ट फ्लोर पर जैसे आप ऊपर पहुंचते हैं तो जो आपका स्टेयर्स और बाथरूम वाला एरिया तो उसको मैंने कंबाइन करके एक साथ बना दिया है। ऊपर आपका स्टेयर्स भी आएगा और बाथरूम भी आएगा, क्योंकि बाथरूम केवल नीचे एक बना हुआ है, तो आप ऊपर बाथरूम जरूर बनवाएं कभी इस्तेमाल करने के लिए भविष्य में। तो दोनों तरफ लेफ्ट और राइट दोनों तरफ बाथरूम्स और स्टेयर्स को ढकने के लिए आपको गुमटी बनी है, चारों तरफ साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल आपको मैंने दिया, आप देख सकते हैं। फ्रंट में ग्रिल की बात करें, रेलिंग की बात करें तो वो आपको थोड़ा सा हटके मिलेगा, ये देख सकते हैं। ये जो पोर्च वाला एरिया था उस पर भी ग्रिल आगे मैंने बढ़ाकर बनाई है और ये बेहतरीन सी ग्रिल का डिजाइन लगा हुआ है। बीच में दोस्तों गणेश भगवान की फोटो लगा है, पिक लगा है, और यहाँ पर कुछ डिजाइनिंग के पर्पज से मैंने स्क्वायर को डिजाइन के तौर पर यूज किया है। तो एक बेहतरीन सी ग्रिल वगैरह आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी और बेहतरीन सा मॉडल भी आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आपको मॉडल पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करके ज़रूर जाइएगा, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, इससे हमें मोटिवेशन मिले। और इस प्लान का टू डी प्लान अगर आप चाहते हैं कि इन सभी का साइज क्या है, इसके लिए आप हमारी website smallhouseplane.com पर विजिट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर सारा डिटेल इसका आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें, कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछें। हम दोस्तों Paid Services भी चलाते हैं। Paid Services का इन, आ, मतलब आप अपनी रिक्वायरमेंट हमें बताएंगे, बताएंगे कैसे, डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, वो कॉलिंग नंबर नहीं है, उस पर आप हमें चैट करें और आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है आप हमें बताइएगा। फिर मैं आपको चार्जेस बताऊंगा, उस चार्जेस का 50% आपको एडवांस पे करना होगा, 50 बाद में करना होता है, और आपका टू डी प्लान पहले मैं दूंगा, फिर थ्री डी प्लान दूंगा। ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड करता हूं। तो एक बार हमारी सर्विस को आप ट्राई ज़रूर करें, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और सभी के लिंक्स, जैसे कि टेलीग्राम चैनल का लिंक अगर बात करें और व्हाट्सएप चैनल का लिंक, सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाते हैं, जहां पर हमें आप लगातार आपको अपडेट देते रहते हैं। इंस्टाग्राम वगैरह पर भी आप हमें वहां पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.